अक्सर ना सुबह की भाग दौड़ में नाश्ता क्या खाना है ये बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। हम सारे काम कर लेते हैं, नाश्ता क्या खाएँ यहाँ पर आकर अटक जाते हैं। जो जल्दी बन जाए और खाने में टेस्टी हो, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो आज ना जो रेसिपी है वो ऐसी ही है, हेल्दी है, जल्दी भी बनती है और बहुत टेस्टी है। तो बनाएंगे Wheat flour banana pancake, बहुत ही टेस्टी। क्या करना है, केले को मैश कर लेना है, इसमें कोई भी नट पाउडर डाल देना। मैंने यहाँ पे cashew powder डाला है और साथ ही में protein powder. ये Veganway का plant based protein powder है, ये हम यहाँ पे एक टेबलस्पून डालेंगे। साथ ही में डाल देना है Jaggery powder और Dates Syrup. अच्छा, अगर आपके पास Dates Syrup नहीं हो तो आप यहाँ पे मेपल सिरप भी डाल सकते हैं। हनी मत डालना क्योंकि हनी को कुक नहीं किया जाता। आप चाहें तो यहाँ पर जैगरी की क्वांटिटी, गुड़ की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। ये डाल देना और साथ ही में डाल देना है वनीला एसेंस। आप यहाँ पे इसके अलावा कोई और भी फ्लेवर यूज़ कर सकते हैं, आप रोज़ एसेंस यूज़ कर सकते हैं। और डाल देना है यहाँ पे आटा, जो गेहूं का आटा है ना नॉर्मल, वही आटा डालना है। और पानी डाल के इसका बैटर बना लेना, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला, मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर होना चाहिए। देखो कुछ इस तरीके का। इसी के साथ में हम यहाँ पर डाल देंगे Baking powder. अब Baking powder आप तभी डालें जब आप इसे बनाने जाएं, उससे पहले नहीं डालना, नहीं तो रिएक्शन हो जाता है और फिर, अ, जैसा हमें पैनकेक का टेक्सचर चाहिए वैसा नहीं मिल पाता। तो यहाँ पे बहुत ही थोड़ा सा Baking powder डालेंगे, अच्छे से मिला लेंगे और अब बना लेंगे पैनकेक। तो देखो कितना इजी है, ज़्यादा मेहनत तामझाम भी नहीं है और बहुत जल्दी ये बैटर बन जाता है। फिर तवे पे लगा लेना घी। मैं यहाँ पे घी का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहो तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। करीबन एक लाडल आपको इसका डालना है और इसे धीमी आंच पे पकने देना है, मतलब लो टू मीडियम फ्लेम पे। और नॉन स्टिक पैन यूज़ करना है, नहीं तो चिपकेगा तो पैनकेक अच्छा नहीं बनेगा। ये हार्डली एक से दो मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। तो दोनों तरफ से हल्का सा थोड़ा-थोड़ा घी लगा के इसे दोनों तरफ से सेक लेना है। तो देखो हमारा ये सिंपल, इजी और डिलीशियस पैनकेक रेडी है। सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि इसमें हमने Veganway का protein powder यूज़ किया है। जनरली हम ना जो भी खाते हैं अक्सर हमें इतना प्रोटीन नहीं मिल पाता जितना हमारी बॉडी को प्रोटीन चाहिए होता है। तो अगर आप इस तरीके से protein powder यूज़ करेंगे तो आपकी जो बॉडी को जितना प्रोटीन चाहिए वो आपको मिल जाएगा। तो इसी तरीके से हम बाकी सारे पैनकेक भी बना लेंगे और जब ये पैनकेक बनकर तैयार हो जाए तो इसमें डाल देना हनी। आप चाहें तो यहाँ पर नहीं भी डालें तो भी चलेगा। और साथ ही में डाल दें बनाना। और इस गर्मा गर्म पैनकेक को नाश्ते में एंजॉय करना।